Hello friends, welcome to preparation for all. आज हम करेंगे biology में Chapter-6। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। चैप्टर का नाम है Sex Determination In Human. तो मेल सेक्स क्रोमोसोम क्या हो, कौन से होते हैं? एक्स वाई होते हैं। और फीमेल सेक्स क्रोमोसोम क्या है? एक्स एक्स है। तो जो बेबी होता है किस सेक्स क्रोमोसोम पे डिपेंड होता है? मेल के सेक्स क्रोमोसोम पे डिपेंड होता है। ठीक है, एक डायग्राम है यहाँ पे, ये देख लेते हैं। पेरेंट्स क्या है? फादर और मदर। फादर का क्रोमोसोम क्या है? एक्स वाई। मदर का क्या है? X x. जब जो गैमेट रिप्रोडक्टिव सेल, तो रिप्रोडक्टिव कितने सेल है? चार सेल हैं, X Y X X. Zygote formed after fusion a gamete. तो गैमेट के फ्यूजन के बाद एक्स एक्स, फादर का एक्स क्रोमोसोम, मदर का एक्स क्रोमोसोम मिलता है तो क्या हो जाता है? फीमेल हो जाता है। फादर का एक्स क्रोमोसोम, मदर का दूसरा एक्स क्रोमोसोम मिलता है तो क्या हो जाता है? फीमेल हो जाता है। फादर का वाई क्रोमोसोम और मदर का एक्स क्रोमोसोम मिलता है तो मेल हो जाता है। फिर फादर का वाई क्रोमोसोम और मदर का एक्स क्रोमोसोम मिलता है तो मेल हो जाता है। मतलब फिफ्टी फिफ्टी प्रोबेबिलिटी होती है फीमेल चाइल्ड और मेल चाइल्ड में। ठीक है, आगे देखते हैं। तो हमारे जो ह्यूमन के जो सेल हैं उसमें कितने क्रोमोसोम हैं? 46 क्रोमोसोम है। टोटल कितने क्रोमोसोम है? 46। 23 पेयर्स ऑफ क्रोमोसोम बोल सकते हैं हम इसको। ठीक है, फीमेल का कौन सा क्रोमोसोम होता है? Only one chromosome, X chromosome. लेकिन मेल का क्या होता है? एक्स वाई, दो क्रोमोसोम होते हैं। ठीक है, तो देखिए, when male gamete sperm carrying X, अगर मेल का स्पर्म एक्स है तो क्या होगा? फिफ्टी परसेंट नहीं, हंड्रेड परसेंट प्रोबेबिलिटी है कि जो चाइल्ड है वो क्या होगी? फीमेल होगी। लेकिन अगर स्पर्म वाई है तो हंड्रेड परसेंट प्रोबेबिलिटी है कि वो चाइल्ड क्या होएगा? मेल होएगा। ठीक है, एक बार इसको पढ़ लेते हैं। In human each cell contain 46 chromosome. Her cell में कितने क्रोमोसोम है? 46। पेयर कितने हैं? 23 pairs. In female only one type of chromosome that is X. एक टाइप है, एक ही टाइप का क्रोमोसोम होता है, कोई है एक्स, एक्स एक्स होते हैं। मैन अ मेल गैमेट, अगर मेल गैमेट में स्पर्म कैरिंग एक्स क्रोमोसोम, अगर एक्स क्रोमोसोम आया तो क्रोमोसोम फर्टिलाइज्ड ओवा, ओवा से फर्टिलाइज होके the zygote developed into, zygote क्या बना देगा? फीमेल बना देगा। When a sperm carrying Y chromosome fertilized an egg, zygote develop into male. तो मेल क्या, जो वाई, अगर स्पर्म वाई क्रोमोसोम फर्टिलाइज करता है एग में तो वो क्या बनेगा? जाइगोट डेवलप होके मेल बन जाएगा। ठीक है, अब कुछ डिजीज पढ़ लेते हैं जो क्रोमोसोमल डिजीज कहे जाते हैं हमारे। तो देखिए क्लाइनफेल्टर सिंड्रोम्स क्या होता है ये, तो इसमें क्या होता है, एक जो सेक्स क्रोमोसोम है वो एक्स्ट्रा आ जाता है, तो इसकी वजह से वो, वो पर्सन मतलब उस, उसको ये सिंड्रोम हो जाता है। तो जैसे when a male have a extra X and Y chromosome in sex chromosome then the condition will be X X Y और एक्स एक्स वाई हो जाता है। इंस्टेंट एक्स वाई या एक्स एक्स की जगह क्या हो जाता है, एक्स एक्स वाई या एक्स एक्स वाई हो जाता है, या एक्स एक्स वाई ही होएगा, ठीक है। तो देखिए कैसे जो नॉर्मल एम्ब्रियो है कैसे है, एक्स वाई है, क्योंकि एक्स एक मेल का आया एक फीमेल का आया, लेकिन जो क्लाइनफेल्टर का जो एम्ब्रियो है एक्स वाई एक एक्स्ट्रा आ गया, तो एक्स्ट्रा आ गया तो क्या हो गया, एक्स एक्स वाई हो गया। यहाँ पे भी सेम एक है फीमेल का तो एक्स वाई, मेल का दोनों जो है वो आगे, तो एक्स एक्स वाई हो गया, तो ये भी, और एक्स एक्स फीमेल के दो है तो एक मेल का आ गया, तो ये ऐसे एक्स एक्स वाई क्रोमोसोम मतलब एक एक्स्ट्रा क्रोमोसोम आ जाता है, तो इसको क्या बोलते हैं, क्लाइनफेल्टर सिंड्रोम बोलते हैं। तो इस सिंड्रोम में क्या होता है, जो पर्सन या जो चाइल्ड है वो क्या होता है, मस्कुलाइन होता है, डेवलपमेंट उसकी कैसी होती है, मस्कुलाइन होती है, लेकिन फीमेल फेमिनाइन जो डेवलपमेंट है वो भी थोड़ी सी होती है, लेकिन वो थोड़ा इनकम्प्लीट होती है, अच्छे से कंप्लीट नहीं हो पाती, सटाइल रह जाती है, ठीक है। अगर ज़्यादा फेमिनाइन है, एक्स, अगर एक्स क्रोमोसोम ज़्यादा है तो क्या होगा, फेमिनाइन कैरेक्टर ज़्यादा आएगा, लेकिन क्या फर्टिलिटी क्या हो जाएगी, लिमिटेड हो जाती है, ठीक है। इसमें इस सिंड्रोम में क्या होता है, मेंटल रिटार्डेशन देखा जा सकता है, और जो क्रोमोसोम का नंबर है 46 की जगह क्या हो जाता है, 47 हो जाता है, ठीक है। एक बार इसको पढ़ते हैं। This individual with this syndrome have masculine development but feminine development is not completely suppressed and the individual become sterile. In female when extra X chromosome is present instead of X X they show normal development but limited fertility. क्या लिमिट होती है उनकी फर्टिलिटी की। Mental retardation is also seen, देखा जा सकता है in this type of syndrome. Number of chromosome 47 instead of 46, 46 की जगह नंबर ऑफ क्रोमोसोम कितने हो जाएंगे, 47 हो जाते हैं।
आगे करते हैं टर्नर सिंड्रोम। टर्नर सिंड्रोम हमारा क्या हो जाता है, इसमें एक जो सेक्स क्रोमोसोम है वो लैक हो जाता है, मतलब कम हो जाता है। उसमें क्या हो रहा था, एक्स्ट्रा हो जा रहा था। इसमें क्या है, एक सेक्स, सेक्स क्रोमोसोम कम हो रहा है। तो when female has single sex chromosome X, एक तो एक्स फीमेल का आया, मेल का नहीं आया, तो zero. Their ovaries are rudimentary, lack of secondary sexual character, lack of secondary sexual character, मतलब जो सेकेंडरी सेक्सुअल करेक्टर है वो लैक कर देता है, मतलब दिखता नहीं है टर्नर सिंड्रोम में, ठीक है। अब ये देख लेते हैं नॉर्मल जो पर्सन होता है उसका क्या होता है, X X X X X Y, ovum क्या है एक्स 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 वाई, तो चाइल्ड कैसा होगा, या तो मेल होगा या तो फीमेल होगा। अब एबनॉर्मल का क्या है, एक्स ओ, ये इसमें कुछ नहीं, एक्स वाई, इससे गैमेट फॉर्मेशन हुआ एक्स ओ, तो ये क्या हो जाएगा, अगर कुछ नहीं हुआ टर्नर सिंड्रोम हो जाएगा। लेकिन इसमें अगर एक्स्ट्रा क्रोमोसोम आ गया तो क्लाइनफेल्टर सिंड्रोम हो जाएगा, ठीक है। डाउन सिंड्रोम, डाउन सिंड्रोम में अब क्या होता है, जो twenty first number, twenty first number का जो क्रोमोसोम है वहाँ पे वो जो है वो एक्स्ट्रा हो जाता है, ठीक है। अब इसमें देखिए, when an extra chromosome is added to twenty first autosomal chromosomal, क्या है, ट्वेंटी फर्स्ट नंबर पे एक ऑटोसोमल क्रोमोसोम ऐड हो जाता है। This lead to develop Down syndrome, तो इससे क्या हो जाता है, डाउन सिंड्रोम हो जाता है। In this syndrome person became mongolism. अब इस सिंड्रोम में क्या, मैंगोलिज्म, जो पर्सन है वो क्या हो जाता है, मैंगोलिज्म हो जाता है। The person is mentally retarded, अब वो पर्सन मेंटली भी रिटार्डेड होगा। Eyes protruded and irregular physical structure is present. अब आइज क्या है, छोटे आइज होंगे और फिजिकल जो स्ट्रक्चर है वो रेगुलरिटी से नहीं बढ़ेगा, इरेगुलर हो जाएगा, डिसबैलेंस हो जाएगा, बैलेंस के हिसाब से नहीं चलेगा, वो डाउन सिंड्रोम में हो जाता है। फोर्थ है हमारा पैट्यूस सिंड्रोम। अब पैट्यूस सिंड्रोम में क्या होता है, थर्टींथ नंबर का जो chromosomal, sex chromosome, sex chromosome नहीं, जो थर्टींथ नंबर पे जो क्रोमोसोम है उसमें ऐड हो जाता है ऑटोसोमल क्रोमोसोम, ठीक है, मतलब एक क्रोमोसोम एक्स्ट्रा हो जाता है उसमें। देखिए डायग्राम में देखिए, थर्टींथ नंबर का क्रोमोसोम, सब में दो दो क्रोमोसोम है, सब में दो दो, इसमें एक क्रोमोसोम ऐड हो जाता है, तो इसको क्या बोलते हैं, पैट्यूस सिंड्रोम, ठीक है। इस पे क्या होता है, लिप्स पे मार्क्स दिखाई देते हैं, मतलब इसका, और मेंटली रिटार्डेड हो जाता है पर्सन, ठीक है। तो ये पढ़ते हैं, this type of syndrome is developed by addition of autosomal chromosome in thirteenth chromosome. Thirteenth number का जो क्रोमोसोम है उसमें एक ऑटोसोमल क्रोमोसोम ऐड हो जाता है, तो इससे पेट्यूस सिंड्रोम बोलते हैं। This is cut marks in lip इससे क्या होता है, कट लगता है मार्क्स पे। The person is mentally retarded due to change in genetic constitution of chromosome. Due to change in genetically constitution of genetics में भी चेंज आते हैं किसके, इस टाइप के सिंड्रोम वाले पर्सन के। अब इनके पार्ट हैं, ये सारे जो पार्ट हैं वो पैट्रियूज सिंड्रोम के ही पार्ट हैं। ए है पहला sickle cell anaemia. Sickle cell anaemia क्या है, इलेवेंथ नंबर का जो क्रोमोसोम है वो क्या है, ऐड हो जाता है, ठीक है, एनीमिया से भी। लेकिन ये जो बीमारी है एनीमिया नहीं है, एनीमिया से भी फास्ट चलती है ये, ठीक है। In this disorder erythrocyte more rapidly than normal anaemia, ठीक है, ये नॉर्मल जो बीमारी है उससे भी फास्ट, मतलब इसका जो दिख-, दिखाई देता है सिम्टम्स वो ज़्यादा तेज़ी से दिखाई देता है। This occur due to change in a eleventh autosomal chromosome. यहाँ ये कहाँ पे चेंज होता है, इलेवेंथ नंबर का ऑटोसोमल क्रोमोसोम चेंज होता है, इसकी वजह से ये सिकल सेल एनीमिया होता है। बी देखते हैं फेनिलैक्टोन्यूरिया, ठीक है, इसमें क्या है, ट्वेल्थ नंबर का जो ऑटोसोमल डिजीज है वो चेंज होता है, ठीक है। It is an inborn error of metabolism which result in mental retardation causes due to change in twelfth autosomal chromosome. ये क्या है, ट्व-, हमारे 23 पेयर्स ऑफ क्रोमोसोम है, वहाँ पे ट्वेल्थ नंबर का जो क्रोमोसोम है वहाँ पे चेंजेस दिखाई देते हैं, ठीक है। सी हमारा है हेमोफीलिया। हेमोफीलिया क्या है, एक जीन डिसऑर्डर बीमारी है, जीन डिसऑर्डर है, ठीक है। Sex chromosome, gene responsible for this disorder in link with the sex chromosome. जो इसमें जीन है वो भी रिस्पॉन्सिबल है किसके लिए, सेक्स क्रोमोसोम के लिए, ठीक है। This disease lead to failure to the blood clotting. अब इस डिजीज में क्या होता है, हमारे जो बॉडी है अगर कहीं कट लग गया तो ब्लड क्लोटिंग जो है वो बनना बंद हो जाता है, मतलब कट लग गया तो खून बहता ही जाएगा, ब्लड क्लोट नहीं बनेगा, खून बहता ही जाएगा, ठीक है। तो इसको क्या बोलते हैं, हेमोफीलिया बोलते हैं। कलर ब्लाइंडनेस, कलर ब्लाइंडनेस क्या होता है, कुछ जो कलर होते हैं वो दिखाई देने बंद हो जाते हैं, जैसे इसमें रेड और ग्रीन कलर, कलर ब्लाइंडनेस में क्या होता है, रेड और ग्रीन कलर को दिख, दिखने में प्रॉब्लम होती है या वो दिखाई नहीं देता है, ठीक है। This disorder lead to failure to distinguish red and green colour, किसमें रेड और ग्रीन कलर दिखाई देना बंद हो जाता है। The gene responsible for this disease is situated on sex chromosome. ये क्या है, जीन रिस्पॉन्सिबल है इस डिजीज के लिए जो सेक्स क्रोमोसोम में होता है, ठीक है।
Number of chromosome in different organism. अब कुछ क्रोमोसोम हैं, कितने पे मतलब उनके कितने क्रोमोसोम होते हैं ये देखते हैं। पेयर्स नहीं है इसमें, पिजन के 80 क्रोमोसोम होते हैं, अगर पेयर्स में बोले तो 40 पेयर्स ऑफ क्रोमोसोम होते हैं। चिंपैंजी के 48 क्रोमोसोम होते हैं, पेयर्स में बोलेंगे तो 24 क्रो-, पेयर्स ऑफ क्रोमोसोम होते हैं। रैबिट के 44 क्रोमोसोम होते हैं, लेकिन अगर पेयर्स में बोलेंगे 22 पेयर्स ऑफ क्रोमोसोम होते हैं। फ्रॉग्स के 26 क्रोमोसोम होते हैं और 13 पेयर्स ऑफ क्रोमोसोम होते हैं। हाउस फ्लाई के 12 क्रोमोसोम होते हैं, लेकिन 6 पेयर्स ऑफ क्रोमोसोम होते हैं। डॉग के 78 क्रोमोसोम होते हैं, लेकिन अगर वो उसे बोले 39 पेयर्स ऑफ क्रोमोसोम होते हैं। पोटैटो के 48 क्रोमोसोम होते हैं, पेयर्स में बोले तो 24 पेयर्स ऑफ क्रोमोसोम होते हैं। वीट्स है उसके 42 क्रोमोसोम होते हैं, पेयर्स में बोले तो 21 cro-, pairs of chromosome होते हैं। मॉस्किटो के 6 क्रोमोसोम होते हैं, पेयर्स में बोलेंगे तो 3 पेयर्स ऑफ क्रोमोसोम होते हैं। हॉर्स के 64 क्रोमोसोम होते हैं, अगर पेयर्स में बोलेंगे तो 32 पेयर्स ऑफ क्रोमोसोम होते हैं। ह्यूमन, ह्यूमन का 46 क्रोमोसोम होता है और पेयर्स में बोलेंगे 23 पेयर्स ऑफ क्रोमोसोम होता है। कैट के, कैट का कितना होता है, 38 क्रोमोसोम होता है और अगर पेयर्स में बोलेंगे तो 90 पेयर ऑफ क्रोमोसोम होता है। पीस है, मटर हमारा, उसका कितना क्रोमोसोम, 14 क्रोमोसोम होता है, अगर पेयर्स में बोलेंगे तो 7 पेयर्स ऑफ क्रोमोसोम होता है। एस्कैरिसिस, एस्कैरिसिस के कितने 2 क्रोमोसोम होते हैं, पेयर्स में 1 पेयर ऑफ क्रोमोसोम होता है। I hope ये वीडियो आपको यूजफुल लगी होगी। आज के लिए इतना ही, thank you.